Lab test report के साथ आज हम रिव्यू करने वाले हैं Boldfit के vegan plant protein को। आज की वीडियो में फिर से हम एक प्रोटीन सप्लीमेंट को रिव्यू करने वाले हैं। प्रोडक्ट आज हमारे पास Boldfit का vegan plant protein, half K G की पैकिंग है मेरे पास और चॉकलेट फ्लेवर है। इस वीडियो में हमें इस प्रोडक्ट की पैकिंग से लेके nutritional information, amino acid profile, ingredients, filtration method, serving size accuracy, mixability, taste, price, lab test report, सारी डिटेल्स आज डिस्कस करने वाले हैं। तो बिना देरी किए चलिए शुरू करता हूं मैं इस प्रोडक्ट की पैकिंग से। तो पैकिंग के लिए Boldfit ने काफ़ी अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक इस्तेमाल किया है। प्रोडक्ट की जो पैकिंग है काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की लगती है। प्रोडक्ट के ऊपर डिटेल्स भी काफ़ी अच्छे से प्रिंट की गई हैं। अगर आप डिटेल्स को पढ़ना चाहें तो काफ़ी क्लियरली और स्मूथली प्रिंटेड है। प्रोडक्ट के सामने एक नंबर दिया गया है, जिस नंबर को आप इनके वेबसाइट के ऊपर एंटर करके इस प्रोडक्ट की ऑथेंटिसिटी को चेक कर सकते हैं। आप पता लगा सकते हैं कि आपके पास जो प्रोडक्ट पहुंचा है वो ओरिजिनल पहुंचा या नहीं। आप इस नंबर को इनकी वेबसाइट पर एंटर करके पता लगा सकते हैं। प्रोडक्ट की जो सील है वो भी काफ़ी अच्छी है, आसानी से खोली जा सकती है, आसानी से बंद की जा सकती है। तो ये तो बात हो गई प्रोडक्ट की पैकिंग के बारे में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट की न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन में कंपनी ने लिखा है कि इसकी हाफ के जी की पैकिंग के अंदर आपको 15 सर्विंग मिलती है। एक सर्विंग का साइज़ है 33 ग्राम। 33 ग्राम के एक स्कूप के अंदर आपको 25 ग्राम प्रोटीन मिलता है, 2.6 ग्राम फैट्स मिलते हैं और 3.16 ग्राम इसके अंदर आपको कार्बोहाइड्रेट्स मिलते हैं। फैट की बात करें तो एक स्कूप के अंदर 2.5 ग्राम के अराउंड है, ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं है। कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो एक स्कूप में सवा तीन ग्राम के लगभग है, तो थोड़ा सा ज़्यादा है as a primary protein supplement. Normally जो आजकल हम प्रोटीन पाउडर्स परचेज करते हैं मार्केट के अंदर से, उनमें दो ग्राम के अराउंड कार्बोहाइड्रेट मिलता है। इसमें तीन ग्राम से थोड़ा सा ज़्यादा मिल रहा है, तो थोड़ा सा ज़्यादा है। अगर दो ग्राम के अराउंड होता तो बेटर होता मैं मेरी तरफ से। प्रोटीन की बात करें तो एक स्कूप के अंदर है 25 ग्राम, जो कि हो जाता है 75.7%, जो कि एक एवरेज क्वांटिटी के अंदर है। नॉर्मली जो आजकल हम प्रोटीन पाउडर्स परचेज़ कर रहे हैं मार्केट से, उनमें इतना ही प्रोटीन मिलता है, 75% के अराउंड। तो मार्केट के दूसरे प्रोडक्ट से कंपेयर करें तो एवरेज क्वांटिटी के अंदर उतना ही प्रोटीन मिल रहा है आपको। बात होगी प्रोडक्ट की न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन के बारे में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट की अमीनो एसिड प्रोफाइल के बारे में। तो अमीनो एसिड प्रोफाइल कंपनी ने प्रोडक्ट के ऊपर नहीं दी है, ना ही इनकी वेबसाइट के ऊपर मुझे कहीं पर अमीनो एसिड प्रोफाइल मिली। तो मैंने कंपनी को ईमेल किया कि भाई मुझे इस प्रोडक्ट की अमीनो एसिड प्रोफाइल शेयर कर दीजिए।
मैं चेक करना चाहता था कि इस प्रोडक्ट के अंदर आ, कौन से अमीनो एसिड की मात्रा कितनी है, इसलिए मैंने ईमेल के थ्रू अमीनो एसिड प्रोफाइल मांगी, तो कंपनी ने ईमेल का जवाब भी नहीं दिया है। तो अमीनो एसिड प्रोफाइल बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है मेरे लिए। मैं आ, हर प्रोडक्ट के बारे में बोलता हूँ कि प्रोडक्ट के ऊपर अमीनो एसिड प्रोफाइल दी गई है तो आप उससे पता लगा सकते हैं कि कौन से अमीनो एसिड कौन से अमीनो एसिड की मात्रा कितनी है प्रोडक्ट के अंदर। अगर अमीनो एसिड प्रोफाइल आपको नहीं मिलती है तो आप वो डिटेल्स चेक नहीं कर सकते हैं। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है मेरे लिए। आप उससे पता लगा सकते हैं कि आपके प्रोडक्ट के अंदर अमीनो स्पाइकिंग तो नहीं की गई है या किसी अमीनो एसिड की मात्रा बहुत कम तो नहीं है। अमीनो एसिड प्रोफाइल से ये सारी चीज़ें आप पता लगा सकते हैं। तो कंपनी को अमीनो एसिड प्रोफाइल या तो प्रोडक्ट के ऊपर दे देनी चाहिए थी या ईमेल के थ्रू शेयर कर देनी चाहिए थी। आ, बात हो गई प्रोडक्ट की अमीनो एसिड प्रोफाइल के बारे में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट के इंग्रेडिएंट्स के बारे में। क्या क्या चीज़ें इसके अंदर डाली गई हैं उनकी बात कर लेते हैं। तो इंग्रेडिएंट लिस्ट में सबसे पहला जो इंग्रेडिएंट है वो है पी प्रोटीन, दूसरा है ब्राउन राइस प्रोटीन। यानी कि जो 25 ग्राम प्रोटीन मिल रहा है आपको वो सारा का सारा plant protein से मिल रहा है। नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट है इसके अंदर वो है कोकोआ पाउडर। ये बेसिकली आपके प्रोडक्ट को चॉकलेटी फ्लेवर देने के लिए ऐड किया जाता है। नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट है इसके अंदर वो है पाइपराइन। ये एक अल्कलाइड होता है जो कि ब्लैक पेपर के अंदर प्रेजेंट होता है। इसके अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है, जो आपके बॉडी के अंदर इन्फ्लामेशन प्रोड्यूस होती है उसको कम करने के लिए ये जो पाइपराइन है ये हेल्पफुल होता है, आपके बॉडी के अंदर इन्फ्लामेशन को कम करता है। नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट है इसके अंदर वो है टर्मरिक एक्सट्रैक्ट। हल्दी का एक्सट्रैक्ट है, जो हल्दी से आपको बेनिफिट मिलते हैं वही चीज़ है बेसिकली, वही फ़ायदे मिलने वाले हैं। नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट है इसके अंदर वो है पपाइन और ब्रोमेलाइन। ये दो चीज़ें हैं, ये एंजाइम्स होते हैं, ये आपके डाइजेशन में हेल्प करते हैं। नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट है इसके अंदर वो है पिंक सॉल्ट। पिंक सॉल्ट जो आप जानते ही होंगे, जो मार्केट से आप सॉल्ट ख़रीदते हैं पिंक सॉल्ट, वही चीज़ है बेसिकली। थोड़ा सा क्वांटिटी के अंदर डाला गया होगा इसके अंदर। तो पिंक सॉल्ट के ज़्यादा बेनिफिट मैं नहीं मानता हूँ, जो टेबल सॉल्ट से जो चीज़ें मिलती हैं वही चीज़ मिलती है पिंक सॉल्ट से भी, ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। थोड़े बहुत कोई मिनरल एक्स्ट्रा आ जाते होंगे, लेकिन बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं होता है दोनों के अंदर। नेक्स्ट जो इंग्रेडिएंट है इसके अंदर वो है आर्टिफिशियल स्वीटनर 955। ये सुक्रालोज है, एक आर्टिफिशियल स्वीटनर है जो आपके प्रोडक्ट की कैलोरीज को इंक्रीज किए बिना इसको स्वीट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है एंटीऑक्सीडेंट्स, जो आपकी बॉडी के अंदर फ्री रेडिकल्स बनते हैं उनसे आपको प्रोटेक्ट करता है। और लास्ट जो इंग्रेडिएंट है इसके अंदर वो प्रिजर्वेटिव्स हैं। आपका जो प्रोडक्ट है ये लंबे समय तक प्रिजर्व रहे, ख़राब ना हो, इसलिए प्रिजर्वेटिव्स का इस्तेमाल किया गया है।
तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स मिल जाते हैं हमें इसके अंदर। इन सभी चीज़ों से मिलकर ये प्रोटीन पाउडर बना है। बात होगी प्रोडक्ट के इंग्रेडिएंट्स के बारे में, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट के फिल्ट्रेशन मेथड के बारे में। तो फिल्ट्रेशन मेथड कंपनी ने प्रोडक्ट के ऊपर नहीं लिखा है, तो इसके लिए भी मैंने कंपनी को ईमेल किया था कि भाई मुझे इस प्रोडक्ट का फिल्ट्रेशन मेथड बता दीजिए। तो सेम ईमेल में ही मैंने अमीनो एसिड प्रोफाइल मांगी थी, प्रोटीन कंटेंट जो लिखा है वो एज इज़ बेसिस पर लिखा है या ड्राई बेसिस पर लिखा है वो भी पूछा था, और फिल्ट्रेशन मेथड भी पूछा था। तो तो उस ईमेल का जवाब मुझे कंपनी ने नहीं दिया है। तो कंपनी ने नहीं बताया कि इसका फिल्ट्रेशन मेथड कौन सा है। तो अगर आपको कंपनी पे विश्वास है तो आप मान लीजिएगा कि इस प्रोडक्ट को नेचुरल वे के थ्रू फिल्टर किया गया होगा। अगर का अगर आपको कंपनी पे विश्वास नहीं है तो आप मान लीजिएगा कि ये केमिकली फिल्टर्ड प्रोटीन है। ये टोटली आपके ऊपर है कि आप इसका फिल्ट्रेशन मेथड कौन सा मानते हैं। आ, बात होगी प्रोडक्ट के फिल्ट्रेशन मेथड के बारे में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट की सर्विंग साइज एक्यूरेसी के बारे में। तो कंपनी ने लिखा है कि इसका एक स्कूप जो होगा वो होगा 33 ग्राम का। कंपनी ने ये नहीं लिखा है कि लेवल स्कूप इस्तेमाल करना है या हिपिंग स्कूप इस्तेमाल करना है। तो जब मैंने अपने किचन वेइंग स्केल के ऊपर इसका लेवल स्कूप चेक किया तो वो 28 ग्राम का हो गया, यानी कि 33 ग्राम का स्कूप इस्तेमाल करने के लिए आपको हिपिंग स्कूप का इस्तेमाल करना होगा। शायद आप हिपिंग स्कूप इस्तेमाल करें तो शायद वो 33 ग्राम का हो जाए। आ, बात करें अगर इस प्रोडक्ट की मिक्सिबिलिटी के बारे में, तो प्रोडक्ट की मिक्सिबिलिटी जो है वो काफ़ी अच्छी है। 10-15 सेकंड के अंदर ये प्रोडक्ट पानी के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाता है। बात करें अगर इस प्रोडक्ट के टेस्ट के बारे में, तो चॉकलेट फ्लेवर है मेरे पास। चॉकलेट फ्लेवर का जो टेस्ट है वो ज़्यादा स्वीट नहीं है, मीडियम सा चॉकलेटी है। और जब आप इसे पानी के अंदर घोल कर पीते हैं तो आपको ऐसा महसूस होगा कि आप आटा सा घोल कर पी रहे हैं। उसका रीज़न ये है कि इसके अंदर plant protein है। मैं हमेशा बोलता हूँ कि plant protein के अंदर आपको ऐसा महसूस होता है कि आप आटा सा घोल कर पी रहे हैं। plant protein का जो टेस्ट होता है वो वे प्रोटीन जितना सुपीरियर नहीं होता है, वे प्रोटीन जितना स्मूथ नहीं होता है। plant protein के अंदर आपको हमेशा ऐसा महसूस होता है कि आप आटा सा घोल कर पी रहे हैं। इस कंपनी का plant protein नहीं, किसी भी कंपनी का आप plant protein उठा लीजिए, उसके अंदर आपको ऐसा महसूस होगा ही होगा। plant protein के अंदर आपको पूरा स्मूथ और सिल्की सा टेस्ट नहीं मिलेगा वे प्रोटीन जैसा। तो जब भी आप plant protein परचेज़ करते हैं तो आप मन में ये बात मान के चलिएगा कि आपको एक थोड़ा रफ सा और थोड़ा दानेदार सा टेस्ट मिलने वाला है।
बात हो गई प्रोडक्ट के टेस्ट के बारे में, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस प्रोडक्ट के प्राइस के बारे में। तो करंटली आपको इसकी वन के जी की पैकिंग इनके वेबसाइट पे मिल जाती है सत्रह सौ निन्यानवे रुपये के अंदर। सत्रह सौ निन्यानवे रुपये के अंदर आपको इसकी थर्टी सर्विंग मिलेगी। एक सर्विंग का जो प्राइस पड़ेगा आपको फिफ्टी नाइन रुपीज़ के लगभग पड़ेगा। फिफ्टी नाइन रुपीज़ के अंदर कंपनी अगर आपको ट्वेंटी फाइव ग्राम प्रोटीन देती है तो एक ग्राम प्रोटीन का प्राइस दो रुपये उनतालीस पैसे के लगभग पड़ेगा। तो प्राइस जो है करंटली मार्केट के अंदर प्रोडक्ट का काफ़ी अच्छा है। अगर दूसरे प्रोडक्ट से कंपेयर करें तो एवरेज है इस प्रोडक्ट का प्राइस। कुछ कंपनियां दो रुपये में देती हैं एक ग्राम फ्लेवर वाला प्रोटीन, कुछ कंपनियां तीन रुपये से ज़्यादा लगा रही हैं एक ग्राम फ्लेवर वाले प्रोटीन का प्राइस। तो इसका जो प्राइस है वो बीच में पड़ रहा है। तो इस प्रोडक्ट का जो प्राइस है मैं एवरेज बोल सकता हूँ, ज़्यादा महंगा नहीं है, ज़्यादा सस्ता भी नहीं है करंटली मार्केट के अंदर। बात हो गई प्रोडक्ट के प्राइस के बारे में, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इसकी लैब टेस्ट रिपोर्ट के बारे में। लास्ट में देख लेते हैं कि इसकी लैब टेस्ट रिपोर्ट कैसे आई है। तो मैंने इसकी लैब टेस्ट रिपोर्ट करवाई है एक N A B L accredited laboratory से। तो कंपनी ने लिखा है कि इसके 33 ग्राम के एक स्कूप के अंदर आपको 25 ग्राम प्रोटीन मिलता है, यानी कि 100 ग्राम के अंदर कंपनी 75.7% प्रोटीन बोल रही है। मेरी लैब टेस्ट रिपोर्ट में रिजल्ट्स आए हैं कि इसके 100 ग्राम के अंदर आपको 75.26% प्रोटीन मिलता है, यानी कि 33 ग्राम के एक स्कूप के अंदर आपको 24.8 ग्राम प्रोटीन मिलता है। तो जितना कंपनी बोल रही है उतना प्रोटीन है इस प्रोडक्ट के अंदर। 25 ग्राम के अराउंड आपको प्रोटीन मिल जाएगा। तो लैब टेस्ट रिपोर्ट बिल्कुल ओके बोली जा सकती है प्रोडक्ट की। तो ये इस प्रोडक्ट की लैब टेस्ट रिपोर्ट थी, ये रिजल्ट्स थे, रिपोर्ट आपके सामने है, रिजल्ट्स आपके सामने है। तो ये सारी डिटेल्स थी इस प्रोडक्ट के बारे में, ये मेरी राय थी इस प्रोडक्ट के बारे में। मुझे जैसा प्रोडक्ट लगा वैसा मैंने आपको बता दिया है। प्रोडक्ट की पैकिंग से लेके लैब टेस्ट रिपोर्ट सब कुछ आपके सामने रख दिया है। दो चीज़ें जो अभी तक मैंने आपको नहीं बताई है, जो जनरली मैं अपनी वीडियो के अंदर और शेयर कर देता हूँ, वो होती हैं प्रोडक्ट के ब्रांड और मैन्युफैक्चरिंग की डिटेल्स। तो इस वीडियो को थोड़ा शॉर्ट रखने के लिए मैंने ब्रांड और मैन्युफैक्चरिंग की डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में लिख दी हैं। अगर आप उनके बारे में भी जानना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में पढ़ सकते हैं। बाकी सारी डिटेल्स मैंने आपके साथ शेयर कर ही दी हैं। सारी डिटेल्स देखने के बाद प्रोडक्ट को परचेज़ करना ना करना आपकी चॉइस रहेगी, मैं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। मैं बस इतना कहूँगा कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, फॉलो करते हैं तो एक मोटिवेशन मिलता है, सपोर्टिव फील होता है। चैनल को आगे बढ़ाते रहने के लिए सपोर्ट की, मोटिवेशन की ज़रूरत होती है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Bye bye.